सबी को नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर मनोज कुमार बत्रा, सय अचारे, समराट पित्युरा चोहान, राज की महावध्यालिया अजमेर आज हम सरसे जग बंद में दिशात्मा गुण के संबंद में जो है वो बात करेंगे आपको ध्यान होगा, हमने पिछले बार जो लेक्चर वैलेंसी बंद थियोरी के संदर्म में पड़ा था तो हमने वहाँ पर अंत में जाकर उसकी कुछ सीमाओं के बारे में, उसकी कमियों के बारे में भी चर्चा की थी कि Valency Bond Theory जो है वो वैसे Covalent Bond को Covalent Bonding को समझाने में सफल हुई लेकिन कुछ ऐसे गुण है जो कि हम Valency Bond Theory के अधार पर नहीं समझा सकते जैसे कि Covalent Bond का बनना जैसे कि Coordination Bond का बनना वो हम जो है जिसको हम Unical Sharing of Electron कहते हैं उसको हम उस अधार पर नहीं समझा सकते है उसके जानों चुम्ब के गुण है उनको हम उसके आधार पर नहीं समझा सकते क्योंकि Valency Bond Theory के आधार पर तो Oxygen जो है उसके अंदर कोई भी अयुगमित Electron नहीं होता तो उस आधार पर उसके जो चुम्ब के गुण है वो उसके Electronic सिद्दान्त उसके Electronic Configuration से Match नहीं करते तो इस तरह से हमने पिछले बार जो है वो Valency Bond Theory के संदर्व में बात की थी आज हम Valency Bond Theory के उपर ही आधारित जो है उसके Directional Characteristics या दिरशात्मक गुणों के संबन्द में कुछ बात करेंगे लेकि हम जानते हैं Pauling और Slater ने सहसयोज़ता बंद जो समझाने के लिए किया था उन्होंने उसकी Bonding को और Structures को समझाने के लिए किया था इस सिदान्द के अनुसार ही सहसयोज़ता बंद का सामर्थे Strength जो है वो परमानिवे कक्षकों के अती व्यापन की सीमा पर निर्वर करती है हम जानते हैं कि इसी सिदान्द के अधार पर हमने पढ़ा कि जितना ज़्यादा Extent of Overlapping Atomic Orbitals को होगा उस Bond की Strength जो है वो भी उतनी ही अधिक होगी अर्था जितना अधिक अती व्यापन या Overlapping होगा बंद उतना ही मजबूत बनेगा इसी सिदान्द के अनुसार बंद में भाग लेने वाले कक्षकों की उर्जा यानि Energy तथा Symmetry जो है वो समान होनी चाहिए इस सिदान्द में ये कहा गया कि जो Overlapping करने वाले Orbitals है उनकी Energy जो है और उनकी जो Symmetry है वो लगबग समान होनी चाहिए इस प्रकार अधिक्तम अतिव्यापन की दिशा ही बंदन की दिशा होती है तो हम कह सकते हैं कि जो Maximum Overlapping का जो Direction है वो ही Bond का इसमें Direction होगा विबिन कक्षकों के अतिव्यापन से सहस्योजग बंद के निर्माण में दिशा के प्रभाव को हम निम्न उधारणों दारा स्पष्ट कर सकते हैं उससे समझा सकते हैं हम बात करेंगे कि जो Different Bonds हैं जो की अतिव्यापन से बन रहे हैं उसके Directional Characteristics को अगर हमें समझना है तो हम क्या है उसके कुछ सामाने उधारण यहां पर लेंगे और उस आधार पर हम इसे समझने की पोशिश करेंगे सबसे बहले हम लेते हैं B2 अणू का उधारण बोरोन का बोरोन का Electronic विन्याज जो होता है वो 1s2, 2s2, 2px, 1 है यह हम सभी जानते हैं अर्थात इसमें अयुगमित इलेक्ट्रोन Px कक्षक में मौजूद है इसमें जो एक अयुगमित इलेक्ट्रोन है वो किसमें है वो Px कक्षक में मौजूद है अते Bb अनू यानि B2 अनू जो है केवल उस स्तिती में बनेगा यदि बोरोन परमानू एक दूसरे की और X कक्षक की तरफ पर भढ़ेंगे यानि के दौनो जब परमानू बोरोन परमानू जो है वो X कक्ष की तरफ बढ़ेंगे पर बढ़ेंगे तो उनके बीच में इस परकार का बॉन्ड फॉर्मिशन होगा क्योंकि इसी अक्ष पर कक्षकों का अतिव्यापन होकर एक सिग्मा बंद बन सकता है इसको अपन यहां पर इधारन से देख सकते हैं देखिए दो बोरोन के परमानू की बात है इसका जो हमने इलेक्ट्रोनिक कॉन्फिग्रेशन देखा इसमें 1S2, 2S2, 2P, X1 है यानि कि जो अयुगमेत इलेक्ट्रोन है वो PX कक्षक में मौजूद है तो जो दोनों PX कक्षक हैं वो एक दूसरे की तरफ जिसको हम देख सकते हैं बढ़ रहे हैं और उसके पश्चात नीचे जो है उनके बीच में कोयक्जिल ओवरलापिंग होकर जो है समपार्श्विक अतिव्यापन जो जिसको अपन कहते हैं समाग्षती व्यापन होकर समपार्श्विक अतिव्यापन तो पाई बॉंड में होता है समाग्षती व्यापन से चो है एक सिग्मा बन का निर्मान होता है और उसको अपन इस चितर की साइता से यहाँ पर दिखा सकते हैं नेक्स लेते हैं ऑक्सीजन अनका बनना ओक्सीजन का इलेक्ट्रोनिक विन्यास जो है वो होता है 1S2, 2S2, 2PX2, 2PY1 and 2PZ1 अते इलेक्ट्रोनिक विन्यास के अधार पर ओक्सीजन के पास दो युगमित इलेक्ट्रोन होते हैं जो क्रमश है इसके PY और PZ कक्षकों में उपस्तित रहते हैं ये दोनों कक्षक परस पर एक दूसरे से लंबवत यानि 90 डिगरी के कौन पर स्तित रहते हैं अते यदि दो ओक्सीजन परमानू एक दूसरे के समीप Y अत्वा Z अक्ष पर आएंगे तो PY-PY कक्षक का अतिव्यापन होकर एक सिगमा बंद बन जाएगा किन्तु विपरीत चक्रण वाले एक-एक अयुगमित इलेक्टरौन जो है वो दोनों वापिस बोलता हूं इसको किन्तु विपरीत चक्रण वाला एक-एक अयुगमित इलेक्टरौन जो है दोनों के PZ कक्षकों में उपस्तित है इन कक्षकों का अतिव्यापन अक्षपर संभव नहीं है अते इन कक्षकों का पार्षवती यानि साइडवाइस इसको हम कह सकते हैं सह पार्षविक या ओलेटरल ओवरलैपिंग होता है तो यह जो कक्षक हैं जो PZ उस पर अक्षपर हैं इनका जो है ओलेटरल ओवरलैपिंग होता है और P कक्षकों का सह पार्षविय अतिव्यापन जिससे आदा बंद उपर वे आदा बंद नीचे बंता है मिलकर एक पाई बंद कहलाता है अते पाई बंद का बनना जो है वो हम इस प्रकार oxygen में चितरद्वारा समझा सकते हैं देखें यहाँ पर क्या है यहाँ पर पाई बंड का formation है तो PZ axis जो है उस पर और दूसरे PZ axis पर दौनों पर जो है जो उसमें एक एक electron है तो इनके बीच में जो overlapping होगी वो एकदम सीधी नहीं हो सकती वो उपर और नीचे के तरफ अक्ष के उपर या नीचे के तरफ हो सकती है जिसको हम सह पार्षविक अतिव्यापन या colateral overlapping कहते हैं तो इस तरह का पार्षविती अतिव्यापन होकर इस प्रकार से एक πाई bond का formation जो है वो इसमें होता है चुकि यहां अतिव्यापन बहुत थोड़ी थोड़ी मात्रा में दो स्थानों पर होता है अतिए एक πाई बंद सिग्मा बंद की तुल्ना में दुर्बल प्रकृतिका होता है अतिए एक oxygen अनू बनने में oxygen परमाणों के मध्ये दो बंद का निर्मान होगा पहला एक सिग्मा बंद जो प्य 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 कक्षकों के अक्षिय यानि coaxial overlapping से बनेगा और दूसरा प्य बंद जो की Pz Pz कक्षकों के सह पार्षवी अतिव्यापन यानि co-literal overlapping से बनेगा इस प्रकार oxygen अनू के बनने को हम इस प्रकार नए जो हम चितर दिखा रहे हैं उसकी सायता से समझ सकते हैं तो दिखें यहाँ पर जो oxygen परमाणू है इसमें यहाँ Px, Py और Pz तीनों तरह के orbitals को यहाँ पर हमने दिखाया गया है तो Py एक्सिस पर जो orbitals हैं उनके अक्षी अतिव्यापन से एक sigma bond का निर्माण होता है और Pz दिशा में जो कक्षक हैं उनके अतिव्यापन से सह पार्षविक अतिव्यापन से को-literal overlapping से πाई बॉन्ड का निर्माण जो होता है तो इसको हमने यहाँ पर इस तरह से दिखाया है दो oxygen परमाणू हैं इनके मध्ये दो बंद बन रहे हैं जिसमें एक sigma बंद बनेगा जो की coaxial overlapping of जो है Py orbital उससे बनेगा और एक πाई बॉन्ड बनेगा जो की co-literal overlapping of PZ orbitals दोनों PZ orbital से बनेगा तो इस तरह से oxygen अनू के अंदर यह इस प्रकार से दोनों बंद जो है उनका निर्माण होता है फिर हम अगला उधारने लेते हैं nitrogen अनू का देखें nitrogen जो है उसका जो परमाण विये जो atomic number है वो साथ होता है परमाणो करमाण साथ है और इसका electronic विन्यास किस प्रकार से होगा इसका electronic विन्यास होगा 1S2, 2S2, 2PX1, 2PY1 and 2PZ1 तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर हम electronic configuration को देखें तो nitrogen के पास में तीन अयुगमित electron है जो की करमशे PX, PY और PZ कक्षकों में उपस्तित हैं अतै दो nitrogen परमाणों के मध्ये तीन बंद बनेंगे अब यहाँ हम nitrogen अणू के बनने की बात हम कर रहे हैं तो जो दो nitrogen अटम्स जब पास में आएंगे तो उनके बीच में स्वभाविक रुप से क्योंकि तीन अनपेड इलेक्टरोंस हैं तो तीन बंद जो हैं उनके बीच में बनेंगे स्वभाविक है इसमें अक्षिय अतिव्यापन तो एक ही कक्षक करेगा और शेश दो कक्षकों का सह पार्षविय अतिव्यापन होगा तो हम कह सकते हैं कि एक बट नैचुरल सी बात है कि जब यह तीन बंद बन रहे हैं तो उनमें से दो जो orbitals हैं उनके coaxial overlapping से sigma bond बनेगा और बाकी शेश जो दो कक्षक हैं वो अन्य दो कक्षकों के साथ में polateral overlapping से दो orbitals जो हैं वो दूसरे अन्य दूसरे orbitals के साथ में polateral overlapping करके क्या करेंगे पाई बॉंड का दो पाई बॉंड का निर्मान करेंगे तो दो nitrogen प्रमानों के मध्ये एक sigma बंद वे दो पाई बं होंगे देखिए अपन इसको यहां पर देख सकते हैं तो देखिए यहां पर हमने तीन axis दिखाया है nitrogen की हम बात करें एक है x axis एक है y axis और एक है z axis तो जो x axis है उस पर हमने अक्षियती व्यापन दिखाया यानि coaxial overlapping दिखाया px px orbitals के मध्ये और एक sigma बंद का निर्मान होग इसके बाद में pz axis पर जो है वो सहब पार्शिवी अतिव्यापन जो है वो दोनों जो orbitals के बीच में होगा उपर और नीचे की दिशा में तो यह क्या होगा यह एक पाई बॉंट बनेगा इसी तरह से जो है py यानि y axis के along जो है वो भी समपार्शिवीक अतिव्यापन होगा यानि के py orbital एक nitrogen का और दूसरे nitrogen का py orbital इनके बीच में जो है वो collateral overlapping होगी यानि overlapping जो होती है वो अक्ष की दिशा में ना होकर उसके उपर वाई नीचे होती है और उसका जो परास होता है overlapping का वो भी काफी कम होता है इसलिए जो py bond है वो काफी कमजोर होता है तो इस तरह से nitrogen के बीच में दो py bond बनेंगे एक जो बनेगा वो py orbital की overlapping से collateral overlapping से एक बनेगा pz-pz orbitals की collateral overlapping से और px-px orbital की coaxial overlapping से समपाश्विक अतिव्यापन से जो है वो sigma बंद जह है उसका निर्मान होता है तो इस तरह से nitrogen के अंदर एक sigma बंद और दो py बंदों का निर्मान जो है उनके मध्ये overlapping से होता है अब अपन बात करते हैं H2O अनू के समपन में जल के अनू के जल के एक अनू में एक oxygen परमानू दो hydrogen परमानू के साथ जुड़ा हुआ है oxygen परमानू के पास दो एयुगमित electron py वे pz कक्षक में उपस्तित है और प्रतेक hydrogen परमानू के पास एक एक electron जो है उसके एक एस कक्ष में उपस्तित है अतै यदि दो hydrogen परमानू Y वे z-axis की दिशा से जो है वो oxygen परमानू की और आएंगे तो अतिव्यापन दोरा दो सिगमा बंद बनेंगे और H2O का एक अनू जो है वो उसका निर्मान होगा तो जो है hydrogen के परमानू जो है वो oxygen की तरफ Y और Z-axis की दिशा में जब हम बढ़ेंगे तब oxygen की तरफ वो बढ़ेंगे तो क्या होगा दो सिगमा बंद का निर्मान होगा देखे अपन कैसे देखे यहाँ पर oxygen जो है उसके अंदर Y-axis और Z-axis जो है उसको हम देख सकते हैं उसमें एक-एक इलेक्टरॉन है और उसी आक्सिस के अलॉंग जो है वो दो hydrogen परमानू इसकी तरफ बढ़ रहे हैं और जो X-axis है उस पर जो है जो P-Z-orbital, P-X-orbital है उस पर दो इलेक्टरॉन जो है उसका lone pair of electron जो है उस पर उपस्तित हैं तो हम देख सकते हैं जल के अंदर दो hydrogen परमानू जो की Y-axis के अलॉंग और Z-axis के अलॉंग बढ़ेंगे तो वो collateral overlapping करके coaxial त्वरी समाक्ष अतिव्यापन करके जो है वो द सिग्मा बॉंड का निर्मान करेंगे तो इस तरह से H2O में दो सिग्मा बॉंड जो है उनका formation होता है तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि इस प्रकार से जो valency bond theory है उसके दारा हम covalent bonds जो है उनके अंदर दिशात्मक गुण जो है उनको हम समझा सकते हैं इसके बाद में कल हम इसके संबन में और बाचीत करेंगे और देखेंगे कि किस तरह से दो covalent bonds जो है दो प्रकार के covalent bonds होते हैं एक sigma bond और एक pi bond जिसके बारे में हम कल चर्चा करेंगे सभी का बहुत बहुत धन्यवाद